Morning everyone. Today I am going to start a new chapter that is called seed structure and the germination. ये चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम आपको इसके पीछे का जो चैप्टर था पॉलिनेशन एंड the fertilisation, उसके लास्ट में एक टॉपिक हमने बताया था पोस्ट फर्टिलाइजेशन। पोस्ट फर्टिलाइजेशन में जो चेंजेस हुए थे, उस चेंजेस जो हुए थे उसी से ये चैप्टर आया है। क्लियर? तो थोड़ा सा हम पीछे का एक ठो रिवीजन करेंगे, एक रिवीजन प्रीव्यू देखेंगे, फिर इसको लेके चलेंगे तो उधर से थोड़ा सा कमबैक इधर आपको मिलेगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि पोस्ट फर्टिलाइजेशन में हमने आपको बताया था कि जो फ्रूट्स होता है वो चेंज हो जाता है, ओवरी चेंज हो जाता है फ्रूट्स में, ovary changes into fruits, ovary wall changes into fruit wall, ovule changes into seed. Clear? Integument, जो ओव्यूल का structure हम लोग पढ़ रहे थे वहीं का पार्ट है ये इंटीग्यूमेंट, सीड कोट। अब इसमें दो था, एक आउटर था एक इनर था, तो इसी आउटर इनर पर यहां पे सीड कोट में नाम बन जाएगा टेस्टा एंड टेगमेंट। क्लियर? और आपका पोलर न्यूक्लियाई जो न्यूक्लियस थे वो एंडोस्पर्म में चेंज हो जा रहे थे, और जो एग था आपका वो एम्ब्रियो में चेंज हो गया। तो ये पोस्ट फर्टिलाइजेशन में चेंजेस थे और इसी चेंज को हम लोगों ने हम लोगों को इसमें पढ़ना है। ये हम लोगों ने ओव्यूल और ओवरी के structure से वहां पर देखा था, और अब जो हमें पढ़ना है वो सीड पढ़ना है, तो इस चीजों को हमें अब पढ़ना है। तो इसमें क्या होता है, तो ये चेंजेस है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन यहाँ से पूछता है कौन सा पार्ट क्या चेंज होकर बना है, ये आपके आई सी एस ई बोर्ड में, सी बी एस ई बोर्ड में पूछता है। तो अब स्टार्ट करते हैं सीड। तो सीड देखिए क्या है, ओव्यूल है, ठीक है, but seed is a matured ovule, matured ovule है, फर्टिलाइज्ड ओव्यूल है। तो ये डेफिनेशन में अगर पूछेगा तो इसको आप बता सकते हैं। तो अब हम सीड को लेकर चलते हैं।
तो सीड तो अब आपको पता चल गया क्या है। Seed is a mature ovule, fertilized ovule, ripened ovule. Seed is a seed is a ripened, fertilized and mature ovule. तो ये सीड की आपकी डेफिनेशन हो गई। अब क्लासिफिकेशन जो हम सीड की करते हैं तो classification on the basis of cotyledons, cotyledons के बेस पर ये टू टाइप्स के होते हैं। तो सबसे पहले हम कॉटिलीडन्स को समझ ले क्या होता है। Cotyledons, cotyledons is nothing but a seed leaves which store food, food को स्टोर करती है in the embryo, for the embryo, for the embryo. Embryo के डेवलपमेंट के लिए ये फूड को स्टोर करके रखती है, इसी को कॉटिलीडन्स कहते हैं। और it is of two type, दो टाइप के होते हैं। एक हुआ आपका monocotyledons and the second one is dicotyledons. Clear? तो मोनोकॉटिलीडन्स, डाइकॉटिलीडन्स, जिसमें सिंगल कॉटिलीडन्स होता है उसको मोनोकॉटिलीडन्स कहते हैं, और जिसमें टू कॉटिलीडन्स प्रेजेंट होता है उसको डाइकॉटिलीडन्स कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, इन, इनके डिफरेंस को देखते हैं। डिफरेंस अक्सर पूछता है मोनोकॉटिलीडन्स डाइकॉटिलीडन्स में क्या डिफरेंस होता है, तो इसको देखते हैं। मोनोकॉटिलीडन्स और डाइकॉटिलीडन्स, ये आपका मोनो हो गया, ये हो गया डाइकॉटिलीडन। अभी बताया इसमें single cotyledons and di means two और डबल कॉटिलीडन्स। इसमें एक प्रेजेंट होता है, इसमें दो प्रेजेंट होते हैं। इसमें जो लीफ होती है, लीफ की जो वेनेशंस होते हैं वो पैरेलल होते हैं, तो पैरेलल वेनेशन। यहाँ पे जो लीफ है उसकी जो वेनेशन है वो रेटिकुलेट है, रेटिकुलेट वेनेशंस। अब ये वेनेशंस क्या होता है, मान लीजिए ये लीफ है, तो लीफ के जो वेन्स होती हैं, ये वेन्स हैं, तो ये पैरेलल्स निकलती हैं, बराबर तरीके से निकल रही हैं, तो इसको हम बोलते हैं पैरेलल वेनेशन। और यहाँ पे जो लीफ है इसकी जो वेनेशंस है वो रेटिकुलेट हैं, इस तरीके से निकलते हैं, तो वो reticulate reticulate venations. Clear. Now next point is जो रूट्स होते हैं, रूट्स, तो ये इसमें जो रूट्स होते हैं वो फाइब्रस रूट्स होते हैं, और यहाँ पे जो रूट्स होते हैं वो आपके टफ रूट्स होते हैं या मेन रूट होते हैं। कहने का मतलब है जो ये पार्ट है स्टेम का, यहाँ से फाइबर्स लाइक जो रूट्स निकलते हैं उसको फाइब्रस बोलते हैं, और इसमें जो है रूट्स जो है कि मेन रूट और टैप रूट डायरेक्ट जाता है, फिर यहाँ से ब्रांचिंग होती है। तो मेन रूट और you can say tap root. Clear. अब इसमें जो फ्लावर्स होते हैं, फ्लावर्स जो होते हैं यहाँ पे फ्लावर्स ट्राइमेरस होते हैं, यहाँ पे जो फ्लावर्स होते हैं वो पेंटामेरस होते हैं। तो ये कुछ डिफरेंस है आपके मोनोकॉट और डाइकॉट का, जिसको आप इजीली डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं फ्रूट्स। फ्रूट्स क्या होता है? तो फ्रूट्स जैसे सीड है, is a mature ovule, mature part और fertilized part of an ovule. तो fruit is a mature और ripened part of ovary. Clear हो गया। कॉटिलीडन्स और कॉटिलीडन्स के टाइप्स पढ़ लिया। अब दूसरा जो क्लासिफिकेशन होता है वो आपके एंडोस्पर्म के बेस पर होता है। अब ये एंडोस्पर्म क्या होता है पहले इसको समझते हैं, फिर उसके क्लासिफिकेशन को समझते हैं। तो endosperm endosperm is a part present in a seed which store food. Endosperm, ये एंडोस्पर्म आपका पोलर न्यूक्लियाई से चेंज हुआ था, तो ये भी फूड को स्टोर करता है। इसमें जो होता है कॉटिलीडन्स थिन हो जाते हैं, तो it is a part of a seed which store food, food को स्टोर करता है। अब जिसमें प्रेजेंट होता है एंडोस्पर्म, तो that is called the albuminous और जिसमें नहीं प्रेजेंट होता उसको बोलते हैं एक्स एल्ब्यूमिनस। क्लियर? एंडोस्पर्म क्या होता है? It is also a part of a seed which stored food. Food को स्टोर करता है जिसमें कॉटिलीडन्स नहीं होता, एंडोस्पर्म के फॉर्म में हुआ तो एल्ब्यूमिनस, एंडोस्पर्म नहीं है तो ex albuminous. Ex means absent या आउट या बाहर होता है, एग्जिट होता है, मतलब नहीं होता। क्या नहीं है? एल्ब्यूमिनस। एल्ब्यूमिनस क्या है? एंडोस्पर्म है। तो जो प्रेजेंट होता है एंडोस्पर्म में वो है एल्ब्यूमिनस, जो नहीं जो नहीं प्रेजेंट है वो है एक्स एल्ब्यूमिनस, एब्सेंट होता है एंडोस्पर्म, तो हो गया एक्स एल्ब्यूमिनस। मतलब यहाँ पे कॉटिलीडन्स जो हैं वो थिन होते हैं या फिर कहिए एब्सेंट होते हैं, लेकिन प्रेजेंट होते हैं माइनर क्वांटिटी। यहाँ पे कॉटिलीडन्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये सेकेंड क्लासिफिकेशन था on the basis of endosperm. तो ये चीजें आपको क्लियर हुई। क्या क्लियर हुआ आपको? आपको हमने पहले पोस्ट फर्टिलाइजेशन बताया, फोर पोस्ट फर्टिलाइजेशन क्या चेंजेस हुए उसको हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो हमने सीड बताया आपको क्या है और फ्रूट्स भी बताया। सीड का क्लासिफिकेशन बताया, दो टाइप से क्लासिफिकेशन हो रहा है, एक कॉटिलीडन्स के बेस पर और एक एंडोस्पर्म की बेस पर। कॉटिलीडन्स अगर सिंगल है तो उसको मोनोकॉटिलीडन्स कहते हैं और जो डबल है उसको डाइकॉटिलीडन्स कहते हैं। और उसका हम लोग ने डिफरेंस भी देखा, चार डिफरेंस थे कम से कम। और फिर एंडोस्पर्म के बेस में देखा, जिसमें एंडोस्पर्म प्रेजेंट होते हैं उसको एल्ब्यूमिनस कहते हैं, जिसमें एब्सेंट होते हैं नहीं होते उसको एक्स एल्ब्यूमिनस कहते हैं। मतलब इसमें एंडोस्पर्म ना प्रेजेंट हो गए, कॉटिलीडन्स प्रेजेंट होते हैं और यहाँ पे कॉटिलीडन्स काफी थिन होते हैं। तो ये थोड़ा सा ब्रीफ डिस्कशन था। अब हम लोग importance of seeds and fruits को समझते हैं या significance of importance of seeds and fruits. तो सिग्निफिकेंस में जो हम लोग देखेंगे, इंपॉर्टेंस होता है significance, significance of seed and fruit. तो पहले सीड्स का अगर देखें तो सीड्स का क्या इंपॉर्टेंट होता है। तो पहला जो है आपका, a seed contain endosperm, endosperm present होता है या कहिए कॉटिलीडन्स प्रेजेंट होता है, which store food and supply to the endosperm during germination. तो Germination के समय वो जो है कि फूड को सप्लाई करता है ताकि Germination अच्छे से हो सके। तो सेकेंड अगर बात करें, it also Contain the reserve food material, reserve food material भी प्रेजेंट होते हैं जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं ड्यूरिंग Germination. तो कहने की बात है एम्ब्रियो प्रेजेंट है और जो है रिजर्व फूड भी प्रेजेंट है। तो एम्ब्रियो प्रेजेंट होता है जो कि फूड की सप्लाई करता है Germination के लिए, रिजर्व फूड एंडोस्पर्म प्रेजेंट है उसी Germination के लिए। तो ये सीड का इंपॉर्टेंस है। फ्रूट्स की अगर बात करें तो फ्रूट्स जो है आपका ये प्रोटेक्ट करता है सीड को। पहला जो पॉइंट हो गया प्रोटेक्ट the seed, seed को प्रोटेक्ट करता है। और दूसरा अगर पॉइंट देखें, it helps in the dispersal of seed, it helps in the dispersal of seed, seeds के डिस्पर्सल में भी हेल्प करता है। तो इससे जो है फ्रूट्स जो है आपका ये इंपॉर्टेंस है। सीड्स और फ्रूट्स के डिफरेंस ये इंपॉर्टेंस हैं जिसको आप समझ सकते हैं। तो ये था आपका बेसिक जो हम लोग ने सीड्स के बारे में जाना। अब जब नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे तो हम लोग structure of seeds पढ़ेंगे और Germination. Structure of seeds में जो हम पढ़ेंगे वो एक structure पढ़ेंगे मोनोकॉट का और दूसरा पढ़ेंगे डाइकॉट का। एक एग्जाम्पल लेंगे और फिर ये structure खत्म हो जाएगा। बाकी बुक में दो दो दिया है तो एक ही पढ़ लीजिए तो बात वही है। अगर डाइकॉट में ग्राम और बी और आपका ग्राम और क्या कहते हैं पी आ रहा है तो चाहे ग्राम का पढ़िए पी का पढ़िए, structure सेम है, चीजें सेम है, तो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे मोनोकॉट में आपको मेस का पढ़ना है। तो इस तरीके से हम लोग कल दोनों को देखेंगे और फिर हम लोग Germination उसके बाद देखेंगे। तो ये था आज का लेक्चर। अगले लेक्चर में हम जल्दी मिलेंगे, तब तक आप इसको वॉच करिए, बताइए लेक्चर कैसा है और उस पर आप कमेंट करिए। Thank you.